तो ये है हमारा Class 11 Psychology में टॉप 40 एमसीक्यू मैं आपको इस वीडियो वीडियो के माध्यम से करवाऊंगा, जो आपके सारे के सारे एग्जाम के पेपर में छपने वाले हैं। तो आप सभी इन सवालों को अच्छे से कर लीजिए, ठीक है। तो चलिए वक्त बिना बर्बाद के हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं। पहला सवाल है हमारा, व्यवहारवाद के प्रवर्तक कौन है? जेम्स है, वाटसन है, या फिर जॉन वी वाटसन है, या फिर रोजर्स है। तो ये व्यवहारवाद के प्रवर्तक है, ये कौन है हमें बताना है। तो याद रखिए कौन है वो, जॉन वो वाटसन है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर होगा। अगला सवाल हमारा, निरीक्षण विधि का स्वरूप कैसा होता है? वस्तुनिष्ठ होता है, विषयनिष्ठ होता है, दोनों होता है, या दोनों यहाँ सारे के सारे बातें जो गलत दी हुई है। तो कैसा होता है याद रखिएगा, ये वस्तुनिष्ठ होता है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला सवाल है हमारा, निरीक्षण विधि के जन्मदाता कौन है हमें बताना। तो याद रखिएगा निरीक्षण विधि जन्मदाता कौन है, वो जे बी वाटसन है। थोड़ा गलती मत किए, John B Watson, J B Watson यहाँ पर है। अगला हमारा, घटना के विभिन्न मानों के विभिन्न मानों के मापन को क्या कहा जाता है हमें बताना है। तो याद रखिएगा घटना के जितने विभिन्न मान हैं उनकी जो माप करते हैं तो वो परिवर्तित कहलाता है। और ऑप्शन नंबर ये कहाँ है, डी में इसका सही उत्तर है। अगला सवाल है हमारा, मानीकृत एवं अमानवीकृत, ठीक है, ये जो दो रूप है किसके रूप है हमें ये बताना है। तो यह देखिए जब हम हमारे साक्षात्कार होते हैं तो उसी को हम लोग क्या करते हैं, एक मानवीकृत एक अमानवीकृत के दो रूप में कैटेगराइज कर लेते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला सवाल है हमारा छह नंबर का कि सर्वेक्षण अनुसंधानकर्ता सूचना एकत्रित करने के लिए कितना प्रमुख तकनीकों का उपयोग करता है? एक, दो, तीन, चार। तो कितने तकनीक का उपयोग करते हैं याद रखिएगा, ये करते हैं टोटल चार तकनीक का प्रयोग करते हैं। अगला सवाल हमारा, दो वर्ष के बालक के स्थूल पेशीय कौशल का उदाहरण क्या होता है? उछलना होता है, कूदना, दौड़ना, ये सभी सत्य है। तो देखिए जो दो साल का बच्चा होता है उसमें सारे के सारे यहाँ गुण मौजूद होते हैं, इसलिए ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा। अगला सवाल है हमारा क्वेश्चन नंबर आठ कि जब कोई बच्चा आठ बारह वर्ष की अवस्था पार कर जाता है, सीधा बात जब वो बारह वर्ष की उम्र हो जा पार हो जाता है तो कौन सा अवस्था कहलाता है? तो याद रखिए वृद्धावस्था, यानी वो क्या है, वृद्धावस्था कहलाता है। और जब वस्तु इक्कीस साल से अधिक हो जाता है, ठीक है, तो वो क्या हो जाता है, मैच्योर हो जाता है, इसे हम क्या कहते हैं, प्रौढ़ कहा जाता है। अगला सवाल हमारा, इनमें से कौन सा संवृद्धि का एक क्या है उदाहरण है? कद बढ़ना, वजन बढ़ना, दोनों यहाँ पे सभी गलत है। तो देखिए क्या होगा, सीधा बताइए, कद और दोनों क्या है, एक समृद्धि का उदाहरण नहीं है। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, सी इसका सही उत्तर है। अगला सवाल हमारा, शैशव अवस्था में बच्चा कितने दिन तक रहता है? यानी शिशु अवस्था में, सीधा बात है हमें बताना है। तो शैशव अवस्था में बच्चा कितना रहता है, वो रहता है जन्म से लेकर चौदह दिनों तक रहा जाता है। तो इलेवेंथ का क्या टिक करिएगा आप लोग, ए इसका सही जवाब टिक करिएगा। अगला सवाल हमारा, निर्णय अंतर संबंधित क्रिया किसकी है? तर्कना की, झगड़ना का, निर्णय लेना या फिर चिल्लाना। तो किसका क्रिया ये बताना, तो याद देखिए निर्णय लेना उसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला है हमारा, भाषा क्या निर्धारित करती है? भाव, विचार, देश या जाति। तो भाषा देखिए क्या निर्धारित करती है, भाषा हमारी क्या बताती है, विचार बताती है, ठीक है। अगला हमारा एडी एडी कार्व जो क्या कार्य करते हैं, वो एक जंतु शास्त्री थे, वैज्ञानिक थे, वनस्पति शास्त्री या फिर इंजीनियर थे। तो क्या थे, तो वनस्पति शास्त्री थे। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब होगा। अगला सवाल है हमारा कि धुआं रहित चूल्हा बनाने के लिए यूके का सर्वोच्च पुरस्कार जो है वो किसे दिया गया था, हमें यह बताना है। राफेल को, पंचानन माहेश्वरी को, या फिर एडी कार्य को, या फिर अज्ञात को, ठीक है, यानी मतलब कोई किसी को हम नहीं पता, सीधा बात है। तो किसे दिया गया था? एडी कार्य को दिया, और ये क्या थे? एक वनस्पति शास्त्री थे। जस्ट हमने ये बात अभी पढ़ा, ठीक है। फिर देखिए यहीं पर हमारा क्वेश्चन नंबर बच्चों सिक्सटीन हो जाएगा, ठीक है, आ, कि ग्लासगो, ठीक है, ग्लासगो में मानव रोबोट प्रस्तुत किसने किया था, ठीक है। तो याद रखिए किसने किया, सबसे पहले आशीष पवार ने क्या किया, ऑप्शन नंबर बी होगा, ठीक है। आशीष पवार ने क्या किया था, इसे प्रस्तुत किया था। फिर हमारा गर्भ धारण में प्रसूति काल तक की अवस्था क्या कहलाती है, ठीक है, तो याद रखिए क्या जो अवस्था होती है वो क्या कहलाती है, पूर्व प्रसूति काल कहलाती है, ठीक है। देखिए इंग्लिश में कुछ कुछ वर्ड आपको अच्छे लगेंगे, हिंदी में देखिए मोस्टली फिलो मोस्टली साइकोलॉजी का क्या रहता है बच्चों का इंग्लिश में रहता है, ठीक है। लेकिन आ, आप सभी बच्चों को देखिए सीधा बात है कि अब हमारे झारखंड सरकार है, सीधा बात है क्या करने वाला क्या नहीं पढ़ना कुछ भी ठीक नहीं रहता। अगर आपको सिर्फ अगर हिंदी में क्वेश्चन दिया जाएगा तो फिर क्या करें, इसीलिए देखिए मैं आपको सारा का सारा हिंदी में करवा रहा हूँ और जल्द से जल्द ट्राई करूँगा कि आपको सारा का सारा क्वेश्चन इंग्लिश में करवा दिया जाए, ठीक है। अगला सवाल है हमारा, दो वर्ष से ग्यारह वर्ष का जो उम्र होता है वो क्या कहलाता है, याद रखिएगा वो क्या कहलाता है, बाल्यावस्था कहलाता है। अगला सवाल हमारा, समाज में सदस्यों के संपूर्ण व्यवहार प्रतिमानों और समग्र जीवन विधि को क्या कहलाया जाता है, ठीक है, तो ये क्या कहलाता है, हमारा संस्कृति कहलाता है। नाइनटीन का डी सही जवाब हो जाएगा। अगला सवाल है, कूट संकेतन संचयन एवं पुनः प्राप्ति किसके तत्व होते हैं, तो याद रखिए ये सारे के सारे किसके तत्व होते हैं, वो स्मृति, ठीक है। अगला सवाल हमारा, परिमाणों की परिणामों की व्याख्या हेतु वाल्बर्ट ने किस शब्द का प्रयोग किया था, स्कीमा, स्कीम, लॉर्ड या फिर फैंस, तो किसका प्रयोग किया था, याद रखिए ये स्कीमा का प्रयोग किया था। अगला सवाल है हमारा कि इविंग हाउस के अनुसार स्मरण का स्वरूप कैसा होता है, दूरदर्शी, रचनात्मक, स्थूल या पुरानवी, तो कैसा होता है, तो याद रखिए रचनात्मक होता है, ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब होगा। अगला सवाल है हमारा ट्वेंटी थर्ड नंबर कि बच्चों में प्रथम शब्द का उच्चारण किस वर्ष होता है, आप देखिए नॉर्मल सवाल है, एक वर्ष में बच्चा हल्का हल्का बोलने लगता है, आपको मालूम होना चाहिए। अगला सवाल है हमारा, संप्रत्यय किस विज्ञान को संबंधित करने में सहायक होता है, वर्जित, अवर्जित या फिर मार्जित या फिर परमार्जित, तो किस आ, किस ज्ञान को संबंधित करता है, तो याद रखिएगा क्या होगा इसका सही जवाब, वो हो जाएगा आपका अर्जित ज्ञान को, सीधा बात है। अगला सवाल हमारा, आवश्यकता प्रोन्नोदन और प्रोत्साहन सूत्र को क्या कहा जाता है, सीधा बात है, तो क्या कहा जाता है, ये हमारा एक प्रेरण चक्र कहलाता है, ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर होगा। अगला सवाल हमारा, स्मरण एक रचनात्मक मानसिक प्रक्रिया, यह कथन किसका था हमें बताना है, तो याद रखिएगा ये कथन जो किसने दिया था वो वॉल्ट ने दिया था, वॉल्ट लेट ने दिया था। अगला स्मृति, देखिए सीधा सवाल पूछा हुआ कि स्मृति कितने प्रकार की होती है, तो आपको मालूम है स्मृति टोटल तीन टाइप की होती है। अगला है भूलने का सबसे बड़ा कारण क्या होता है हमारे जीवन में, तो देखिए सीधा बात है पूर्व लक्ष्य प्राप्त या फिर अपलक्ष्य, सीधे से हमारे माइंड के डिपेंड डिपेंड करता है, कोई चीज भूल जाते हैं, तो ट्वेंटी नाइन का सी क्या हो जाएगा, सही जवाब इसका हो जाएगा, ठीक है।
अगला सवाल हमारा कि हम लोग इसलिए भूलते हैं क्योंकि भूलना नहीं चाहते, यह जो कथन है ये किसका कथन है हमें ये बताना है। तो देखिए ये कथन किसने दिया था, फ्रॉइड नाम के, ठीक है, एक कैसे साइकोलॉजिस्ट थे, उन्होंने दिया था। अगला हमारा चिंतन का आरंभ किसने किया, चिंतन का आरंभ किससे होता है, किसी व्यक्ति से, किसी समस्या, तो कैसे आरंभ हो खुद बताइए। अब जब कोई समस्या होता है तब ना आपको चिंता होगा, वरना होगा नहीं। तो थर्टी का बी इसका सही उत्तर है। अगला सवाल हमारा चिंतन के लिए आवश्यक भाषा आवश्यक, ये जो कथन है, अब देखिए ये चिंता नहीं है, चिंतन के लिए भाषा चाहिए, यह जो कथन है ये किसने दिया था, तो वो वाटसन ने ही दिया था। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ए इसका सही उत्तर है। अगला है कि संवेग में रक्तचाप की क्या हो जाती है कमी और वृद्धि को मापने वाला, सीधा बात है कि आपका ब्लड प्रेशर मापा जाता है किस यंत्र से, हमें ये बताना है, तो हो जाएगा क्या हो जाएगा आपका, ठीक है, स्पिग्मोमीटर हो जाएगा। स्पिग्नोमीटर इंग्लिश में कहा जाता है, हिंदी में स्पिग्नो आपको हिंदी में लिखा हुआ है, ठीक है यहाँ पर। अगला है पुरुषों की यौन ग्रंथि क्या कहलाती है, सीधा बात है तो क्या कहलाता है पुरुषों में यौन ग्रंथि, हमें यह बताना है, तो याद रखिएगा क्या कहलाएगा, वो होगा अंड ग्रंथि, ठीक है। अगला सवाल है हमारा कि क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, भूख लगने पर क्या होता है, व्यक्ति भोजन की प्राप्ति को अग्रसर होता है, इस कथन में भोजन क्या है, तो सीधा बात है भोजन क्या है हमारा, वो आवश्यकता है तभी हम लोग खाते हैं। अगला है हमारा प्रयोगात्मक मनोविज्ञान के जनक किन्हें कहा गया, तो याद है किन्हें कहा गया, ये कहा गया वाटसन को कहा गया। ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर होगा। अगला सवाल हमारा किस विधि के कारण मनोविज्ञान अपने आप को विज्ञान होने का दावा करता है, तो याद रखिएगा किसे मनोविज्ञान अपने आप को विज्ञान होने का दावा करता है, याद रखिएगा क्या होगा प्रयोगात्मक, मतलब सीधा बात एक्सपेरिमेंटल वैल्यू पे काम करता है ये। अगला हमारा शंखपल यानी टेम्पोरल लोब के, के द्वारा संवेदना किसी संवेदना, दृष्टि के संवेदना होती है, श्रवण संवेदना, त्वक संवेदना या फिर घ्राण संवेदना, तो क्या होता है यहाँ पर, या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी श्रवण संवेदना, ऑप्शन नंबर थर्टी सेवन का बी टिक करिएगा। अगला सवाल है हमारा नलिका नलिका विहीन ग्रंथि यानी डक्टलेस ग्लैंड का दूसरा नाम, सीधा एकदम इंपॉर्टेंट सवाल है आपके लिए, अंतःस्रावी ग्रंथि कहा जाता है। आपने पढ़ा होगा एंडोक्राइन ग्लैंड और आपको एक्सोक्राइन ग्लैंड्स। अगला हमारा बाल्यावस्था की अवधि कितने बजे, छोटे बच्चों बच्चे का काल का कितना होता है, तीन से लेकर बारह साल के बच्चों को हम क्या बोलते हैं, बाल्यावस्था कहा जाता है। अगला है कि बच्चे के नाभि वाले क्षेत्र पेट, जांघ, आमाशय का जो विकास होता है वो क्या कहलाता है हमें ये बताना है। तो देखिए निकट दूर विकास क्रम कहलाता है ये, ऑप्शन नंबर बी। तो देखिए ये था आप सभी बच्चों के लिए क्लास ट्वेल्थ psychology का टॉप फोर्टी एमसीक्यू, आप इसे अच्छे से कर लीजिए, इसके अलावा आपके एग्जाम में सवाल नहीं आएगा। और देखिए जितना इंपॉर्टेंट psychology हो या फिर आपका जो भी आ, क्लास ट्वेल्थ में अपने क्लास इलेवन सब्जेक्ट वो सारे के सारे मैं आपको इंपॉर्टेंट करवा दूंगा। बस आप लोग चैनल को Subscribe कर लीजिए ताकि जब भी कोई अपडेट आएगा, कोई वीडियो आएगा तो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल सकेगा, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलता है अपने वीडियो पे। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को अपने दोस्तों शेयर कर दीजिएगा, ठीक है।